नवश्का दोस्तों मैं हूँ देखविजो और आप देख रहे हैं तोमर डी दोस्तों आज में दूंगा आपको लिनोवो के M10 FULL HD यानी की 4GB RAM और 128GB variant के unboxing बिना किसी दरीके चलिए इसको अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि यहां पर आपको लिनोवो क्या क्या ओफर करता है बिना किसी दरीके चलिए ओपन करता है दोस्तों Amazon की पैकिंग हटाने के बाद हमारे पास में आ जाता है M10 का यह पॉक्स पेसिकली यहां पर आपको क्या क्या मिलता है पहले इस बारे में बात कर लेते हैं पैकिंग जो है दोस्तों पैकिंग की बात करें तो पैकिंग बहुत अच्छी है लेकिन यहां पर दूसी चीजे कुछ भी मतलब जो बेसिक चीज है वह यहां पर कुछ चीज जो बताएं आप देख सकते हैं यहां पर फुल एजडी बता रहा है और इसके कैमरे क्वालिटी इसको पाउरफुल ओक्टा कोर चिप भी दी गई है वही दोस्तों इसका 8 मेकाफिक्सल का रियर कैमरा और 5 मेकाफिक्सल का फ्रंट कैमरा भी दोस्तों इसको दिया गया है एंड्रोइड टेक्नोलोजी और बहुत सारी डिटेल्स जो है दोस्तों यहां पर इसके बारे में दी गई तो बिना किसी देर के चलिए ओपन करके देखते हैं कि यहां बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या मिल जाता है चलिए यहां से अब करते हैं और अब देखते हैं जड़ा यहां क्या मिलेगा पहले तो सील पैक है दोस्ते जब भी कभी आप कुछ ऐसा आइटम खरें द तो कोशिश करें हमेशा यह देखें कि वह प्रॉपर्ली सील पैक है कि नहीं आप चलिए इसको उपन करते हैं और देखते हैं यहां पर आपको क्या-क्या मिल जाता है यह वी गो यह तो दोस्तों यह हमारे पास में हमारा टैबलेट आ चुका है इसको भी देखेंगे लेकि चलिए बताया गयाए कूँ साब बटन कहां से काम करेंगा बताय गया है सुथ मलेखा यहां पर यहां पर सब्सक्राइबickt काम करेंगी हो निकाल सकते हैं और आप सब डाल सकते हैं है तो छोटे सी अपको अधिक तरीं सब फोन में टी आज कल अगर आप कोई खरीदेंगे तो उसके अंदर भी आपको सारी चीजे मिल जाएंगे चलिए इसको लगा कर हम साइड में रख देते हैं और इनको भी हम इसके अंदर दुबारा डाल देते हैं हम इसकी जोट नहीं है फिलाल इसको करते हैं बंद और यहां आ जाते हैं मिसके दूसरे box तो दोस्तों यहां पर दिया गया है इसका charger और साथ में मिल जाती है इसकी data cable अब data cable जो है बैसिकली charging code जो है वो type C है कि नहीं है वो भी हम एक पर चेक करके आपको बता देते हैं जी हां यहां यहां पर आपको type C मिलता है तो type C बहुत फाइदेवांद है दोस्तों क्योंकि अ इसके लिए पता है नहीं चंड़ा इसको तो रुकिए जी हां यह नहीं खुल तो गया लेकिन इसके अंदर और कुछ भी नहीं है वो खाली था इसको कर देते हैं बंद जाने कि यहां पर और कुछ भी आपको नहीं मिलेगा अगर मिलेगा होगी आपका tablet तो दोस्तों यहां पर एक कुछ किस तरीका का product जो है आप लिए रहने वाला है पनी हटाई और हमारे पास में हैं पीछे की तरफ देखते हैं तो लिनोवो की बैजिंग यहां पर है आठ मेगा फिक्सल का camera है और इसके अधर यहां पर आ जाता है आपके पास लिनोवो का front look यह कुछ किस तरीक यहां पर भी दी गई है तो चलिए एक बार इसको उपन कर लेते हैं और देखते हैं कि performance और response कैसा रहता है दोस्तों here we go और यहां पर हमारा जो टैबलेट है वो उपन हो रहा है डिजाइन की बात करें तो दोस्तों डिजाइन से मैं काफी ज्यादा प्रभावित हूं वैसे आपको बता दूं यह चार जीबी वाला वेरेंट है यह आपको पड़ता है करीबन 20,000 रुपीज की आसप चार जीबी वाला वेरेंट आप जरूर लें चार जीबी के बाद में आप बहुत सारी जो है अक्टिविटीज है यूट्यूब है गेम फग्यरा यह सब भी प्ले कर सकते हैं तो चार जीबी वेरेंट हमेशा बहता रहता है तो यहां से कुछ इसका इंटरफेस शूरू हो जाता है इसकी अंबॉक्सिंग हम कर चुके हैं और यहां पर इसके जो कनेक्टिविटी है मतलब आपको आपको सिम डाल के करना है यह आपने वाइफा से कनेक्ट करके करना है यह सब कुछ आप यहां पर डाल सकते हैं वैसे लिखा हुआ है connect to the mobile internet if you have a sim insert it now वैसे मैं आपको इसका जो sim tray वो भी एक बार open करके दिखा देता हूं इसकी जो operating की वीडियो है दोस्तों अलग से आएगी कि आप इसको किस तरीके से install करेंगे कैसे activate करेंगे फिलाल मेरा मकसद था कि आपको बसी थोड़ा सा बताना कि कुछ किस तरह का रहता है इसके कुछ pictures quality वो वगेरा भ option भी और एक sim card का यानि कि आप इसको अंदर memory card भी डाल सकते हैं और SIM card भी डाल सकते हैं और perfect आप कह सकते हैं कि अगर आप लेना चाहते हैं तो इस product को आप आसानी से लें और अपने जितने भी जुरूरी काम है आप इससे कर सकते हैं कि चार्जी भी रहें बहुत होती है और इस product के related इसके कुछ और चीज़े मैंने मंगाई हैं जुनको unbox करके मैं इनकी fitting के हिसाब से भी आपको दिखाऊंगा और इसके साथ के साथ आप किसको किस तरीके से use करेंगे यह सब चीज़े मैं आपको बताने वाला हूं